दोस्तों टीवी इंडस्ट्री में श्रधार्या के शादी की चर्चाएं अभी थमी ही नहीं थी कि अब टीवी इंडस्ट्री से एक और अभी नेतरी अपनी शादी की खबरों को लेकर हुप सारी चर्चाओं में आ चुकी है जी हाँ श्रधार्या के बाद उनकी क्लोस फ्रेंड और मशूर अभी नेतरी अंकिता लोखंडे जल्द ही विक्की जैन से शादी करके अपना घर बसाने वाली है जिसकी खबर सुनकर हर कोई तरह तरह के रियक्शन दे रहा है और उन्हीं में से कुछ रियक्शन अंकिता अंकिता लोखंडे की शादी पर उसी रियक्शन के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इसकी बजल से जब इन्हें अंकिता के शादी की खबर मिली तो इनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा और इसलिए इन्होंने कहा कि मैं तो बहुत खुश हूँ फाइनली तुम और विक्की हमेशा के लिए एक होने जा रहे हो विक्की सच मुझ काफी अच्छे इंसान है जिनके साथ तुम्हारी जोडी बिलकुल राम मिलाई जोडी लगती है और इसलिए मुझे तो अब बस तुम्हारी शादी के दिन का ही इंतजार है जिसमें मैं जम और रित्विक के बीच में भी काफी अच्छी बॉंडिंग है और इसी वज़े से इन्होंने भी अंकिता को कॉंग्रेचुलेट करते हुए बधाईया दी है और उनकी शादी के लिए अपनी एकसाइटमेंट जाहिर करते हुए कहा है कि मैं तो बस अब तुम्हारी शादी क देट का बेस्बरी से इंतजार कर रहा हूं नमबर थ्री ऊशा नाट करनी इस लिस्ट में एक नाम अभी नेतरी ऊशा नाट करनी का भी शामिल है जिनोंने शो में अंकिता के सासु मा का करदार निभाया था वहीं अगर बात करें कि आखर इन्होंने इनकी शादी पर क्या तो बता दे उशा नाट करनी भले ही शो में अंकिता को काफी खरी खोटी सुनाती हूं पर रियल लाइफ में अंकिता की शादी के खबर सुनकर इन्होंने उन्हें खूब बधाईया दी हैं और कहा है कि भगवान करे तुम्हारे जीवन में ऐसे ही धेरो खुशियां आती रहे मैं तो कब से तुम्हारी शादी का इंतजार कर रही थी पर मुझे बहुत खुशी है कि तुमने फाइनली ये फैसला ले लिया है अब तो मेरी भगवान से यही दुआ है कि तुम दोनों का साथ जिन्दगी भर बना रहे नमबर 4 शूती कवर बात करें कि शूर की रहे नकी दूसरी बेटी बनी शूती कवर ने इनकी शादी पर एक्षन दिया जाए तो बतादें शूती भी अंकिता की शादी के बारि में जानकर बेहत खुश हुएं इसलिए उन्होंने कहा कि वाओ अंकिता तुमने फाइनली व सीबत में खड़े रहो और TV इंडस्ट्री की सबसे परफेक्ट जोड़ी के रूप में सामने आए तो दोस्तों आप इन सितारों के रियक्शन के बारे में क्या कहना चाहेंगे और आपका अंकिता की शादी के बारे में सुनकर क्या रियक्शन था आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी TV इंडस्ट्री से चुड़ी ऐसी ही और लेटिस्ट खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें